तो दोस्तों हर साल 18 अरा पांड प्लास्टिक कच्रा हमारे महासागर में फेंक दिया जाता है। ये इतना है कि दुनिया भर गे सारे समुदर तटों के हर एक फुट को बस ऐसे पांच कच्रे बैक से भरा जा सकता है। पॉलिशन ने हमारे महासागरों को टाइम बं में बदल दिया। लेकिन बात है 1970 के दशक की जब एक बहुती कम जानकारी वाली डिवलपमेंट पोर्ट लॉडरडेल फ्लोरिडा के तट पर अपने इलाके को बचानी की कोशिश की गई। जिसके लिए उन्होंने गाडियों के दो मिलियन पुराने टायर समंदर में डंप कर दिये। हम क्या? अब अब चाहे जो सोचें लेकिन इसका उदेश समुदरी जीवन को नुकसान पहुचाना नहीं था। अरे नहीं नहीं वे तो मदद करना चाहते थे और प्रणाम आपको हिरान कर सकता है। इसलिए ये जानने के लिए वीडियो के अंतर तक जुड़े रही है कि आखिर बीस लाक टायर समंदर के अंदर क्यों समा गए। खेर इस से पहले कि हम टायरों को दे यहां कुछ जरूरी चीज हैं जिनके बारे में आपको जानना होगा जो कि बहुत ही महत्यपूर्ण और डराब नहीं है। बता दूंगे 1972 से पहले कंपणियों को पानी में अपनी इच्छानों सार चीजों को फेकने से कोई नहीं रूख सकता था। इसलिए उनको खुली चूड़ती, इसलिए सिर्फ साल उनिस्वारसट में लगभग 38 मिलियन टन अन्वांटेड माटीरियल, 4.5 मिलियन टन इंडिस्ट्रियल कच्रा, 4.5 मिलियन टन सीविच, 100 मिलियन टन प्लास्टिक, 2 से 4 टन की पीच केमिकल कच्रा, और आखिर में 1 मिल आर्काइब के अनुसार, साल उनिस्वारस और उनिस्वारसट की बीच, 55,000 से जादा रेडियो एक्टिव वेस्ट के कंटेनर पैसिफिक महासागर में फेंके गए थे, इसके अलावा बता दूँ कि 34,000 टन का कच्रा, पूर्वी तटके स्थानों पर साल 1951 और 62 की बीच में जानते थे, हाला कि हिप्पी आंदूलन की बदावलत 1960 से अमेरिका के लोगों में थोड़ा कल्चरल बदलाव आया, और ये एन्वार्मेंट के प्रती जादा जागरूख हो गए, इसलिए 1972 तक सरकार ने समुदर में फेकी जाने वाली कुछ चीजों पर रोक लगा दी, जि का प्रडक्शन किया, जिससे बहुत सारा कच्रा पैता हुआ, क्योंकि आप जानते होंगे, रीसाइक्लिंग करने की तकनीक साल 1960 में बहुत कम थी, इसलिए जातर टायरों को लैट फिल में फेक दिया जाता था, जलाया जाता था, लेकिन 1972 में ब्रोवार्ड आर्टिफिशल रीफ इंक्लूसिव ने एक पत्थर से दो शिकार करने का समधान निकाला, जिससे ढकी हुई जमीन से सभी टायर हट जाएंगे और समुद्र में होने वाले नुकसान को कम करने मदद मिलेगी, लेकिन सॉलूशन क्या था, खेर उन्होंने फोर्ट लॉडडडेल तट पर भूजन और शेल्टर प्रतान करते हैं, इसलिए उनका विनाश विनाशकारी हो सकता है, लेकिन फिर भी हम उनको खत्म कर रहे हैं, इसलिए देखा जाए तो समुद्र में टायर फेंक कर, वे नई कोरल को विकसत होने के लिए एक्स्ट्रा सर्फिस बनाने की कोशिश में थे रीफ्स पूरे नॉर्थ इस्टरन अमेरिका, मैक्सको की खाड़ी, इंडोनेशिया, मिलेशिया, अस्ट्रेलिया और अफ्रीकां बनाए गए थे, तो फ्लोर्डा क्यों पीछ रहता, ऐसा होना वाकिए अच्छा लगता है ना, तुम बस जरा इंतिजार करो, इस प्रजेक् पूलर हुआ कि टायर मैनिफेक्चरर गुड इयर भी इसमें शामिल हो गया, उन्होंने ना सिर्फ छोटी नाओं को एकुपेंट दिये, बलकि उन्होंने आस्मान से एक ब्रेंड़िट ब्लिंप की मदद से एक विशाल सोनी की परत वाले टायर को गिरा कर साइट का नामकर भी कर दिया, वाह, हाला कि यह तब बिल्कुल भी मैलोड्रामेटिक नहीं था, तो कुल मिलाकर होश उड़ा देने वाले दो मिलियन टायर इस ओस्बॉन आर्टिफिशल रीफ बनाने में इस्तिमाल हुए, क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि ओ दिखता कैसा होगा, भाई जहा भाई मुझे लगता है कि मेरे से कोई घलत ही हो गई है, शायद मैंने घलत क्लिप दिखा दिये, आईए फर से कोशिश करते है, क्या आप इसे देखने के लिए तयार हैं, ले क्लिप, अरे वो रीफ का हैं, वे सारे कॉरल और मशलियां भी का हैं, फिर यहां ऐसा कुछ भी नहीं है, बतातूं बहतरी निरादों बड़े परिणामों के आशा होने के बावजूद ओस्बॉन आर्टिफिशल रीफ बस एक विफलता बनके रह गई, यादे ना मैंने पहले कहा था कि टायर के बंडल स्टील क्लिप और नाइलॉन से बंदे हुए थे, किसी नहीं भी ऐ और जब खारे पानी की बात आती है, तो यह पांच गुना तेजी से होता है, क्योंकि खारे एलेक्ट्रोलाइट्स ताजे पानी की तुलना में बहतर बिजली कंड़iner करते हैं, साथी क्योंकि जंग एलेक्ट्रोंस की मुव्मिंट की करण पैदा होती है, इसलिए जिभी त जिससे ये सारे दो मिलियन टायर धीले होकर बिखर गए अब क्योंकि फ्लोर्डा खराब मौसम के लिए बहुती नाजुक है इसलिए हर साल समुदर में तूफान आने से पानी में तेज लहरें पैदा होती रहती हैं जिन्होंने पहले से मौझूद नेश्रल रीफ को नश्ट को तोड़ दिया और एक हजार से ज़्यादा टायरों को फ्लोर्डा के पैन हैंडल में पहुचा दिया और फिर 1998 के तूफान बोनी ने हजारों टायरों को कैरोलिना के उत्री समुदरी तटों पर बिखिर दिया भाई ये सरा सरे गलती थी लेकिन इतना ही नहीं कि आपने लेक्सित होने के लिए मजबूत वाइल लाइफ आबादी के साथ स्वास्त गर्म पानी की जरूरत होती है और ये अब तो बिलकुल नहीं उगने वाले थे क्योंकि ये टायर तो उत्री कैरोलाइना में 900 मेल की दूरी ताय कर चुके थे हैं लेकिन हमें फिलहाल पूरी तरह बैकावे में नहीं आना चाहिए क्योंकि अच्छी खबर ये है कि हो सकता है कि ओस्बॉन रीफ के लिए बिलकुल सब कुछ विनाशकारी और निराशा जनक ना हो हलाग यससे पहले कि हम इस पर चर्चा करें अगर आप इस वीडियो का आनन ले रहे हैं तो लाइक और सब्सक्राब बटन पर थोड़ा प्यार दिखाएं उस पैसे सिवे डाइवर्स को पानी की नीचे भेजने और सोला सो धीले टायर एकठा करने में कामियाब रहें मज़े पता है कि इस बात का यहां कोई मतलब नहीं है लेकिन कम से कुछ तो है क्योंकि ऑपरेशन से पहले के तीस सालों में हर किसी ने बस दिखावा किया कि वह कुछ था ही नहीं इसलिए एक नाव एक क्रू और डाइवर्स को काम पर रखने और प्रॉपर ऑफराइजेशन हसल करने के बाद सोला सो टायरों में से हर एक को निकालने की लागत लगभख सत्रा डॉलर आई जो कि बहुत महंगा है और बता दूं कि पूरे रीफ को करने का फैसला गया और सिर्फ उस साल वे सेना के अभ्यास की दौरान लगभग दस हजार टायर तट पर लाने में सफल रहे जिसके बाद फ्रोड़ा सरकार मदद करने के लिए और दो मिलियन डॉलर दे करके टायरों को किनारे पर लाने के बाद ट्रांसपोर्ट और से जादा टायर अच्छूत पड़े हुए हैं हाला कि मैंने कहा था कि यह सब विनाशकारियों निराशा जनक नहीं था है ना फैर 2016 में और 2019 के बीच इंडस्ट्रियल डाइवर्स कोपरेशन के साथ 4.3 मिलियन का एक और कॉंट्रक्ट निकाला गया और आखिरकार साइट पर कुछ प्रोगेस होनी शुरू ही अपना पूरा जो लगाने के बाद IDC एक हफते में 2000 से 5000 टायर हटा रही थी और इसकी बदौला त उन्होंने कुल मिला कर धाई लाख टायर जमा कर लिए अलाकि उनकी इस बड़ी सफलता कि बावजूद भी टायरों का लगभग दो करते हैं कि इसकी वज़े से फ्लोरिडियन सरकार को धेर सारा पैसा खर्च करना पड़ा लेकिन फिर एक बहुती सस्ता समाधा निकल कर सामने आया साल 2021 में एक नया दावेदार मैदान मोतरा जब एक प्राइवेट कंपनी पोर ओशन ने घोशना करके बताया कि वे ओरिजिन से पांच पाउंड समंदरी कच्रा हटा दिया जाता है बहुत बढ़िया और उन्होंने अच्छी खासी प्रोग्रेस दिखाई साल 2022 में उनके द्वारा लगाए गया अनुमान कहते हैं कि सिर्फ पांच लाख टायर या सिर्फ पच्चिस परसंट टायर या पानी के अंदर बचें यह वाकी में काबले तारीफ है लेकिन यहीं से कहानी एक और दिल्चस्प मोड लेती है क्या आपको याद है मैंने पहले कहा था कि जब पहली बार समंदर में सफाई का नोवा साउथ इस्टन यूनिवरस्टी द्वारा शुरू किया गया था तब हर एक टायर के लि पाउंड को हटाने की कीमत को आश्यजनक रूप से 145 डलर तक बढ़ा देता है जो कि वाके में रुला देने वाला है क्योंकि यह पहले के सफाई अभियान से साढ़े आठ गुना जादा है अब इससे बहले कि आपको दिमाह खराब होना शुरू हो जाए मुझे को चीज़ आठ गुना जादा यह वाकई दूसरों के तुलना बहुत जादा प्रोग्रेस कर रहे हैं लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आसा करते हुए वह बहुत जादा पैसा उड़ा कर ले जा रहे हैं अब यहां मुझे आपकी मदद चाहिए क्या हम उन कंपनियों के बारे में अनु कौन भूल सकता है जिन्होंने एक विशाल सोने का टायर इसक अच्छे काम के लिए पानी में डंप किया लेकिन फिर भी अपने इस घिनोने मामले को आसानी से भूल गए भाई आप मुझसे पूछे वे अपने सभी गुडिया ब्रांडेट टायरों को लेंड फिल से निकाल तो नीचे चिपा हुआ है यहां आखों से दूर है और दुमाग से बाहर भी है अलागे मुझे किसी चीज का डरनी है लेकिन मेरी बास सुनो संभावना है काफी जादा संभावना कि गड़बड़ी करने वाले अपनी समस्या को ठीक करने के लिए बड़ी रकम जुटा सकते अगर वो पहले से तयार नहीं थे फिर भी वे खुद के फैला हुए कच्रे को साफ करके पैसा कमा सकते हैं भाई आज के समय में हमें एक ऐसे सिस्टम के साथ जी रहे हैं जो कि प्रदूशन को बढ़ावा देता है क्योंकि इसे ठीक करने की कीमत बहुत ज़्यादा है मैं य प्रशे समझने में मदद कर सकता तो मुझे कमेंट सेक्शन आकर बताना अफसोस की बात यह है कि ओस्बॉन रीफ ही एक मात्र असफल टायर रीफ प्रजेक्ट नहीं था फ्रांस में भी यही मामला 1980 के तशक्मा सामने आया था क्या जाता कि फ्रेंच रिवेरा के अधिकारि मेटल को छोड़ रहे थे हलागी यह मिनरल्स एको सिस्टम के फंक्शन के लिए भी ज़रूर है लेकिन ज्यादा मात्रा वाइल लाइफ के विकास पर बुरा सा डाल सकती है यह से भी बत्तर इसे पूरी तरह से खत्म कर सकती है हलागी इस बात पर जल्दी कारवाई करने के दनवाद की जल्द ही जात और टायर एक सफाय अवियान के दोरा निकाल लिये गए जो कि फ्रेंच स्टेट और टायर मैनिफेक्शरर मिचलिन ने शुरू किया था खुल मिलाकर इस अवियान के लागत एक दस्विमलाव एक मिलियन डॉलर से थोड़ी जाता थी यह लग कि वे भी जो कि डूब जाते हैं पैदा होने वाली समस्याओं की लिस्ट बहुत ही लंबी है जिसमें पैंट की टॉक्सिटी से लेकर प्लास्टिक के पार्स तक और एको सिस्टम में होने वाले भारी नुकसान भी शामिल है लेकिन सबसे बड़ा नुकसान है क्या वह असल म बारे देखते हैं कि सभी मश्लियां इस एक पर एकठा हो रही है आब आदी से जादा मश्लियां पकड़ते हैं यार यह तो सच मिच में यार बिलकुल पाप है लेकिन एक्सपर्स के सभी विरोध और डिस्करिजमेंट के बावजूद भी नए आर्टिफिशल रीफ का निर चाहिए यह ताइर नहीं है यह शापित लोगों के आत्म है भाई फैर ऐसा नहीं है उम्मीद है कि कोई भी शापित नहीं होगा लेकिन रीफ एक ऐसी सेवा प्रदान करता है जहां किसी के निधन के बाद उनके अंतिम संसकार के अफ्शेश लेते हैं और उन्हें पी-एच नीट्रोल सीमेंट के साथ मिलाते हैं जो आम सीमेंट की तरह पानी के पैरामीटर पर कोई असर नहीं डालता इस से वे कॉंक्रीट मिमोरियल बनाते हैं और इनका वजन 550 पाउंड से लेकर भारी 4000 पाउंड तक हो सकता है इनका बहना पास इसके साथ जुडने के लिए काफी जगह होती है वाँ भी वाँ एक बार जब हर एक स्मारक और ओन्नमेंट तयार हो जाता है तो इसे 6 लाग स्क्वेर फिट की विशाल साइट में उतारा जाता है जहां हर एक स्मारक को पूरी बारीकी से तयार किया जाता है भाई मजा के केरी लिविन और कलाकार किम बेंट्रेल की दिमाग का कमाल है जिन्होंने एक ऐसी जगह की कलपना की जहां सवाह लाग से जादा अफशीशों को दफना आ जा सके लेकिन साल 2022 तक वे सिर्फ 15 से और लोगों को ही यहां पर एकठा करने में कामियाब रहे जिन में ऐसे एक प्रस मनेजमेंट जोन में रखा हुआ है इसलिए बोईटर्स भी यहां पर आते हैं साथे इसकूबा डाइवर्स और विजिटर्स अपने प्रियेजनों को भी सम्मान देते हैं हलागे मशली पकड़ने वाले बोटर्स और लॉबस्टर्स डाइवर्स पर सक्ती से रोक लगा दी गई है ताकि भी एको सिस्टम में छेड़ छाड़ ना कर सकें अब अगर आप किसी प्रियेजन के लिए या शायद अपने लिए इस बारे में सोच रहें तो रोक जाईए सुनिए कीमत सबसे सस्ता सबसे बनियादी मिम्रियल पर अपना नाम दर्ज लेने के लिए आपको 13,000 डॉलर की कीमत चुकाने पड़ेगी लेकिन ये कीमत आसानी से 85,000 डॉलर तक पहुन सकती है अगर आप डिजाइन में कोई सुधार चाहते हैं और जहां तक मेरी जानकारी है इसमें दाहत संसकार की लागत शामिल नहीं है जो आसतन 3500 डॉलर से 7,800 डॉलर के बीच में तो होती है भापरे ठीक है तो जातों लोगों के लिए कीमत थोड़ी जादा है लेकिन असल में ऐसा नहीं लगता कि इसमें कोई बोराई है ना उन्होंने पास के ओसबॉन रीफ में हुई गलतियों को ठीक कर लिया और एड़ाप्ट कर लिया खेर अगर आप मुझे मेरी क्रोधुत यूटूबर होट टेक टोपी दोबारा पहने के लिए एक सेकंड देंगे तो वाकि में रीफ खुद में सभल है लेकिन ये क्रोटी सिस्सम के बिना नहीं है सबसे पहले आम तोर पर दाहा संसकार काफी अनस्टिबल होता है हर इंसान जिसका अन्तिम संसकार किया जाता है वे लगभग 900 पाउंड प्रदूशित कार्बन डायोकसाइड एटमोस्फेर में छोड़ता है जो क्लाइमिट चेंज की एक बहुत बड़ी वज़े और ये ग्रह पर गर्मी भी पहलाता है हलागि दाहस अनसकार के सभी एंवर्मेंटल प्रभावों की चर्चा इस रीख पर करना अनुशित होगा क्योंकि लोगों का दाहस अनसकार तो फिर भी होता अगर ये यहां ना होता तब भी लेकिन जो बात माईने रखती है वो ये है कि राह को किस कॉंक्रीट के साथ मिलाए जाता है कॉंक्रीट प्रडक्शन ग्लोबल कारबन डायोकसाइड एमिशन के लिए 8% जिम्मेदार है और वाता वरन पर इसका हानिकारक प्रभाव पड़ता है जैसे ही जाता कारबन डायोकसाइड हमारे समंदर में घुलती है तो पी-एच लेविल जो बताता है कि पानी कितना एसिडिक या एलकलाइन है और पानी जाता एसिडिक हो जाता है लेकिन कोरल को बढ़ाने के लिए एलकलाइन पानी की जरुद होती है इसलिए भले ही रीफ एक खास कॉंक्रीट का इस्तमाल करती है जो हानीकारिक मट्रियल को पानी में नहीं छोड़ती लेकिन कॉंक्रीट बनाने का प्रोसेस उसमें जरूर ऐसा होता है और यहीं पर मैं अपने आखरी दुखत पॉइंट पर पहुंच जाता हूँ यह सब नोटंकी नहीं है भाई यह पूरा जीवित ताबूतों का विचार नया थो बिल्कुल नहीं है हाली के सालों में हमने सभीत रहके इको बीरियल मेथोर्स देखें है जिसमें मश्रूम फाइबर से बने ताबूतों से लेकर बीच से भरा कलश तक शामिल है जो पेड़ों में बदल दिये जाते हैं लेकिन मुझे लगता है कि यह कहना उचित होगा कि सभी fundamental changes में मदद करने के बजाए वातावन के साथ छेड़शाड करते हैं यह और यह थोड़ा बोड़ा है अपना काम कर रहा है लेकिन क्या वातावरान पर इसकासल में कोई मैत्पून असर पढ़ता है मैं थोड़ा सा confused हुमाई और यही बात एक अजीब देखने वाली artificial reef USA ओरिस्किनी के लिए भी रागू होती है जरूर ऐसा है कुछ समुद्री जहाज डूब जाते है लेकिन ओरिस्किनी किसी युद्ध या किसी अजीब दुरघटना में बिलकुल नहीं डूबा इसे जान बूच कर डुबाया गया था जी हाँ अनमाल लगाया होगा हाँ फ्लोर्डा को वो भी एक artificial reef बनाने के लिए तो इसे खोल कर और इसके हिस्सों का कहीं और इस्तमाल करने के बजाए जो कि एक अच्छे विचार की तरह लगता है 2006 में फ्लोर्डा पूरा फ्लोर्डा बन गया था वे से पैंस्कोला से 24 मील दक्षिल में ले गए और 500 पॉंड सी फोर एक्स्प्लोजिव से उड़ा दिया इमानदारी से कहूं तो इसे दुबारा नहीं बना सकते हाला कि इस पर विश्वास करो या नहीं लेकिन USA औरिस्किनी को डुबाना वाकई में एक बड़ी सफलता रही इस 900 फिट लंबे मलबे ने तुरंट सभी किस्म की एक्वेटिक लाइफ को आकशित किया और यहां तक की स्कूबा डाइबर उसके लिए भी बड़ा अट्रेक्शन बन गया लेकिन आप मेरे लिए फिर से उस बड़ी परानी पार्टी का पॉपर बनने का समय आ गया है ठीक है तो औरिस्किनी ने काफी हद तक वातरवन में सुधार लाया जो ये कहने का एक शांदार तरीका है कि उन्होंने डूबने से पहले बुरी चीजों को निकाल दिया लेकिन उनके बड़े प्रयासों के बावजूद यहां अभी भी सेंक्डो पाउंड कैंसर पैदा करने वाले कैमिकल, पॉली, क्लोरिनेटेड, बाइफिनाइल्स, इंसुलेशन और वाइरिंग में मौजूद थे यह प्रोड़क्त तब बहुत ही लोग प्रिये थे जब औरिस्किनी का निर्माण हो रहा था हलाकि इने फिर 1978 में ज्यादा हानिकारक उनिक वज़े से बेंड कर दिया गया लेकिन वे नाव पर सवार हो गए थे अभी तक कोई भी हम जानकारी नहीं ले पाए हैं कि इससे कोई नुक्सान हुआ है नहीं लेकिन लगता है कि यह बहुत बड़ी भूल हो सकती है हलाकि रीफ अपने काम में अच्छा है लेकिन हो सकता है कि इसके साइड एफेक्स अपना बुरा सर उठाने में थोड़ा ज़्यादा समय ले रहा हूँ लेकिन उन्हें अपना बुरा सर उठाने का मौका कभी नहीं मिलेगा अगर जहास को अभी अभी नश्ट कर दिया गया है इसके पक्ष और विपक्ष दोनों में कुछ तर्ख है लेकिन मेरी बास सुने और इसकनी के पास अपनी सैने सेवा से उत्पन होने वाला बहुत ज़्यादा सेंटिमेंटल मूल है और अगर इसको खत्म कर दिया गया होता तो इतिहास का टुकडा भी नश्ट हो जाता क्योंकि इसको डुबा दिया गया तो इसकी सराहना की जा सकती है और इसको देखा जा सकता है लेकिन सिर्फ अच्छी ट्रेनिंग वाले स्कूबा डाइवर्स द्वारा हाँ लेकिन ये अभी वी कुछ है यहाँ पर इसलिए जहास का डूबना गंभीर वातावरान विचार से कहीं जादा पुरानी यादों को बढ़ावा देने वाला राओगा मुझे लगता है कि मैं ये समझने कोशिश कर रहा हूँ कि ओरेस किनी इस दूसरे डीप्स की तरही बहुत बड़ी समस्या में योगदान दे कर किसी समस्या को हल करना चाता है धे सारे भलतू के टायर मिले उन्हें पानी में डुबा दो भलतू का कॉंक्रीट मिला इसे पानी बहा दो एक विशा लिया क्राफ्ट केरियर मिला मुझे सोचने दो मुझे पता कि मैं इसे भी पानी बहा दूँगा और यू एसस और इस किनी की बात करें तो इन में एक जाना माना पैटर्न है ऐसी बहुत सी चीज़े हैं जिन से चुटकारा पाना महंगा है इसलिए कंपनिया इसे डंप करने और इसके बारे में भूलने के लिए कानूनी रास्ते अपना आती है और अगर ये बहुत बड़ा है रीफ काम कर जाते हैं फिर तो अगर हर कोई अपनी पीठ थप थपाएगा अपनी द्वारा बेचे गए पैसे गिनेगा लेकिन ये विफल हो जाता है जैसा कि उस बहुन के साथ हुआ तो पहले से इस से चुटकारा तो पाई चुके है देखे हम वीडियो को एंड करके आगे बढ़ रहे है लेकिन वाकई इस पर आपके विचार मैं कॉमेंट में सुनना चाहूंगा ये वाकई में ट्रुकी है इसके लावा मुझे ये भी बताएं क्या आप इंड मैंसे किसी रीफ पर गए हैं और वो होते कैसे हैं मैं आपकी राई जरूर सुनना चाहूंगा लेकिन इसके साथ ही अलविदा लेने का समय आ गया है ठीक है मैं अपनी मदद नहीं कर सकता भाई चलो ये काफी निराशा जना करा अब पुराने समय के खातिर मुझे एक बुरी सजा देने के लिए माव की जिगा